Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12 की जो आपकी विस्तास बुक है उसका last chapter which is memories of childhood by Zitkala Sa and Bama. अब आपका ये जो चैप्टर है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, यानी दो छोटी-छोटी स्टोरीज में डिवाइडेड है, जिसमें जो जो फर्स्ट स्टोरी है वो है the cutting of my long hair और उसकी ऑथर है ज़िटकला सा, और जो सेकंड पार्ट है स्टोरी की उसका नाम है we too are human beings और उनके ऑथर हैं बामा। ओके, तो बेसिकली इस चैप्टर में दो छोटी-छोटी स्टोरीज दी हैं और दोनों स्टोरीज में दो छोटी बच्चियों की बात बताई गई है कि उनके चाइल्डहुड में क्या ऐसा एक्सपीरियंस था जो उनको लाइफ टाइम याद रहा और जो कि सोसाइटी में नहीं होना चाहिए। ओके, सो सबसे पहले मैं जो चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है यानी कि the cutting of my long hair वो कवर करूंगी, उसके ऑथर के बारे में बताऊंगी, उसका इंट्रोडक्शन, एंड जो मेरा वीडियो का पार्ट नंबर 2 होगा उसमें आप we too are human beings के ऑथर के इंट्रोडक्शन के बारे में और चैप्टर के इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे। सो, यहाँ पे हम फर्स्ट पार्ट जो फर्स्ट स्टोरी है चैप्टर की उसके बारे में पहले डिस्कस करते हैं। So author cutting of my long hair उसकी ऑथर है ज़िटकला सा, उनके बारे में पढ़ते हैं। तो Gertrude Simmons born in, born in 1876, तो इनकी बर्थ हुई थी 1876 में, was an extraordinarily talented and educated native American woman. तो ये बहुत टैलेंटेड थी और बहुत एडुकेटेड, काफ़ी पढ़ी लिखी थी, और ये नेटिव अमेरिकन वुमन थी, यानी कि अमेरिका के रहने वाली थी। Who struggled and triumphed in the time when severe prejudice prevailed towards Native American culture and women. इसने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया, बहुत बुर-, बुरा समा-, समय देखा, क्योंकि तब दूसरे कल्चर के जो लोग हैं वो अमेरिकन कल्चर और अमेरिकन विमेन को बिल्कुल अच्छे से ट्रीट नहीं करते थे। तो ये वो लेडी है जिसने वो समय देखा है। As a writer she adopted the pen name Zitkala Sa. तो क्योंकि ये राइटर है उन्होंने अपना पेन नेम यानी कि राइटिंग की दुनिया में अपना ओरिजिनल नाम नहीं लिखती बल्कि अपना, अ, प्रोफेशनल नाम लिखती है जो कि है Zitkala Sa. And in 1900 began publishing articles, और ईयर 1900 में इन्होंने अपने कई सारे आर्टिकल्स, न्यूज़पेपर आर्टिकल्स पब्लिश किए। ओके, सो ये जो स्टोरी है cutting of my long hair, ये इनका खुद का ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है, यानी कि इनका रियल लाइफ एक्सपीरियंस है जो खुद ही अभी हमें अपनी स्टोरी में बताएंगी। सो इंट्रोडक्शन चैप्टर में क्या होता है कि एक लड़की होती है ऑब्वियसली जो हमारी चैप्टर की ऑथर है ज़िटकला सा, ये एक इंडियन अमेरिकन होती है, यानी कि पैदा इंडिया में हुई है पर रहती अमेरिका में।
वहाँ पर अमे-, जिस अमेरिका में जिस स्कूल में पढ़ती है, जिस हॉस्टल में ये पढ़ती है, वहाँ पे अमेरिकन्स के साथ अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं किया जाता। ओके, सो क्या होता है, जब ये जाती हैं तो देखती हैं कि सारी जो लड़कियां हैं वो बहुत टाइट ड्रेसेस पहनी हुई हैं, बहुत इनडिसेंट ड्रेस पहनी हुई है, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा उनका ड्रेस। इनको लगता है कि ये बहुत इनडिसेंट है, अच्छा नहीं है। लेकिन वहाँ पर जब वो देखती हैं कि सब पहन रहे हैं, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो इनको बहुत अजीब लगता है। इनके बहुत लॉन्ग हेयर होते हैं, जिनके लिए इनकी मॉम ने इनको बताया था कि हमारे यहाँ लॉन्ग हेयर बहुत अच्छे माने जाते हैं क्योंकि बहुत ब्यूटीफुल दिखती हैं लड़कियाँ उसमें। और जो अपने लॉन्ग हेयर शिंगल करता है यानी कट करता है, यानी कि वो कावर्ड है, यानी कि उस कायर इंसान की तरह है जो जंग में हार के आ गया है। ओके, तो इनके लिए अपने बाल काटना उस कायर इंसान की तरह बनने लायक था क्योंकि इनकी मॉम ने इन्हें ऐसा बताया था। और ये अपनी मॉम को बहुत प्यार करती है और अपनी मॉम से दूर एक हॉस्टल में पढ़ने आई है, तो इनको वहाँ पे बार-बार अपनी मॉम की याद आती है। जब भी यहाँ आती हैं तो इन्होंने देखा कि एक पेल फेस वुमन, एक बहुत ही स्ट्रिक्ट वुमन है जो उनको काफ़ी देर से उधर डाइनिंग रूम में जहाँ सब बच्चे खाना खाते हैं नोटिस कर रही है और इनके लॉन्ग बाल नोटिस कर रही है। इनकी एक फ्रेंड जूडविन ने उसी दिन सुबह इनको बताया था कि ये लोग हमारे बाल कट कराना चाहते हैं, तो इन्होंने बोला कि नहीं, मैं अपने बाल सबमिट नहीं करूँगी, मैं एंड तक स्ट्रगल करूँगी, यानी आखिरी तक लड़ूंगी। तो जूडविन ने कहा हमें करना ही पड़ेगा, ये लोग बहुत स्ट्रांग है अगर हमें यहाँ पढ़ना है तो। और फिर जो हमारी ऑथर है वो एक बड़े से रूम में एक बेड के नीचे जाके छुप गई ताकि इन्हें कोई देख ना पाए। लेकिन फिर भी ये जो अथॉरिटीज़ हैं स्कूल की और कॉलेज की, इन्होंने देख लिया, इनको ढूंढ निकाला और इनके हाथ एक कुर्सी से बांध दिए ताकि ये हिल ना पाए और मूव ना कर पाए, और इनके सारे हेयर शिंगल कर दिए, यानी पूरे बाल काट के एकदम बॉयकट हेयर इनके कर दिए। और उस दिन इनको बहुत ह्यूमिलिएशन, बहुत डिसरिस्पेक्ट फील हुई, बहुत बुरा फील हो रहा था और इनको लग रहा था कि ये उन जानवरों की तरह है, भेड़ में उन जानवरों की तरह है जिसको कोई देखने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं, बस एक जानवर की तरह इनको यहाँ पे ट्रीट किया जा रहा है। और उनको अपनी मदर की बहुत याद आती है क्योंकि जब भी ये रोती हैं तो इनकी मदर इनको कंसोल करती है, इनसे डिस्कशंस करती हैं, और यहाँ पे एक इंसान, एक सिंगल सोल इनके पास इनको डिस्कस करने नहीं आई इनसे कुछ भी। तो ये बताती हैं कि ये मेरी मेमोरी है चाइल्डहुड की, मेरे बचपन की मेरी ये मेमोरी है जो बहुत ही हार्श थी, जो एक कल्चर को दूसरे कल्चर की वजह से लोग, जो दो कल्चर्स के डिफरेंस की वजह से एक इंसान को फेस करनी पड़ी। Okay, so now let's begin with the introduction. The cutting of my long hair is a story that showcases the discrimination faced by the Indians in the Western world. तो क्योंकि ये इंडियन अमेरिकन थी हमारी ऑथर, इनको बहुत डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ा वेस्टर्न वर्ल्ड में, यानी कि भेदभाव हुआ। The story describes how an Indian girl was forced to wear Western dresses and cut her hair by her school authorities. तो जो इनकी स्कूल अथॉरिटीज़ थी, इन्होंने ज़बरदस्ती इसको एक इनडिसेंट ड्रेस पहनने के लिए फोर्स किया, यानी कि बहुत टाइट और जो बहुत गंदा दिख रहा था वैसा ड्रेस पहनने के लिए इनको फोर्स किया और ज़बरदस्ती इनके लॉन्ग हेयर कट कर दिए।
In order to make her look like an American student. और ऐसा क्यों किया? ताकि वो अमेरिकन स्टूडेंट जैसी दिखे और इंडियन ना दिखे। तो बेसिकली वो इस इंडियन अमेरिकन कल्चर को लाइक नहीं करते थे, इसीलिए उसको कम्प्लीटली अमेरिकन लुक देने के लिए उस इंडियन गर्ल के साथ ऐसा इन्होंने किया। इसी के बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। So let's begin with the introduction of the chapter. The first day in the land of apples was a bitter cold one. तो ऑथर बताती है कि मेरा पहला दिन था स्कूल में लैंड ऑफ एप्पल्स में, यानी कि ये वो एरिया है, ये वो जगह है जहाँ लैंड ऑफ एप्पल्स कहा जाता है और यहाँ पे एप्पल्स बहुत ग्रो होते हैं। और वो बिटर कोल्ड था, यानी कि ये जगह बहुत ठंडी जगह थी और पहला दिन था इनका स्कूल में। For the snow still covered the ground, और इतना ठंडा था कि जो बर्फ थी वो ज़मीन पे अभी भी जमी हुई थी। And the trees were bare, bare मतलब नॉट कवर्ड विथ लीव्स, क्योंकि स्नोफॉल हो रहा था, सर्दियों का मौसम था, तो पेड़ पे एक भी लीफ नहीं थी, ट्रीज बेयर थे वहां पर। A large bell rang for breakfast, और ऑथर ने एक आवाज़ सुनी, एक बेल की आवाज़ सुनी, यानी कि अब ये घंटी बजी, अब ब्रेकफास्ट यानी नाश्ता करने का टाइम हो गया है। Its loud metallic voice crashing through the belfry. वो बोलती हैं क्रैशिंग का मतलब ब्रेक थ्रू, यानी बहुत तेज आना आवाज़, और बेल फ्राई मतलब क्या होता है, part of a bell tower. तो बोलते हैं कि ये बेल टावर था वहाँ पे, और यहीं से एक मेटल के हिट होने की, क्रैश होने की आवाज़ आई, यानी घंटे की बजने की आवाज़ बहुत तेज़ आई overhead and into our sensitive ears. और बोलने लगे कि वो इतनी तेज़ आवाज़ थी इस बेल के बजने की, ब्रेकफास्ट बेल की, कि हमारे सेंसिटिव की ईयर्स में, कान में दर्द होने लगा, इतनी तेज़ ही आवाज़ थी। The annoying clatter of shoes on bare floors gave us no peace. Clatter का मतलब क्या होता है? Bang, sound of heavy objects. जब बहुत सारे लोग एक जगह पे जूते पहन पहन के आते हैं जाते हैं, तो वो जूतों की, जो शूज़ की जो आवाज़ है, वो आवाज़ की बात हो रही है। तो कहती है कि वहाँ पे सबने बहुत तेज़ आवाज़ करने वाले जूते पहने हुए थे सभी स्टूडेंट्स ने, और हमेशा वो आवाज़ आती रहती थी जिससे कभी भी ऑथर को पीस यानी शांति नहीं मिलती थी। The constant clash of harsh noises with an undercurrent of many voices murmuring an unknown tongue. तो वो कहती हैं कि हमेशा यहाँ पे आवाज़ें होती रहती हैं, जूतों की आवाज़ें, हमेशा चिल्लाने की आवाज़ें होती रहती हैं, और हमेशा ये चीज़, ये आवाज़ें उनको अनॉय यानी डिस्टर्ब करती थी। किसको? ऑथर को। और वो कहते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे लोग आपस में मर्मर कर रहे हैं। मर्मरिंग यानी कि फुसफुसा, मतलब धीरे धीरे बात करना, फुसफुसाहट करके, मतलब कंटिन्यूसली जो बात करने की आवाज़ होती है उसे मर्मरिंग साउंड कहते हैं। अननोन टंग यानी ये जितने लोग थे सब एक अननोन लैंग्वेज में, यानी वहाँ की जो नेटिव लैंग्वेज है उसमें बात करते थे, जो ऑथर को समझ में नहीं आती थी। तो वो और परेशान होती थी कि ये क्या बात कर रहे हैं सब, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा।
Made a bedlam within which I was securely tied. Bedlam यानी कि unrest due to many people talking together at the same time. तो कहती है ये जूतों की आवाज़, ये हार्श नॉइज़, ये मेटल बेल की आवाज़ और सब लोग पता नहीं कौन सी लैंग्वेज में एक दूसरे से कंटिन्यूसली बिना रुके बात करते रहते हैं, ये सारी आवाज़ें एक साथ मुझे बिल्कुल रेस्ट नहीं देती, यानी बहुत बिल्कुल पीस फील नहीं होता मुझे और ऐसा लगता है मैं एक बेडलैम, एक पागल खाने में आ गई हूँ और सिक्योरली टाइड यानी बंध गई हूँ इस पागल खाने में। And though my spirit tore itself in struggling for its lost freedom, all was useless. और वो कहती है कि अब मैं एक ऐसी जगह आ गई हूँ कि जहाँ मैं जितनी भी स्ट्रगल कर लूँ, जितनी भी कोशिश कर लूँ यहाँ से बाहर जाने की, मैं जा नहीं पाऊंगी क्योंकि मुझे पढ़ना यही है और ऐसा लग रहा है मेरी फ्रीडम, मेरी आज़ादी अब ख़त्म हो चुकी है। तो ये सब ऑथर के थॉट्स हैं। A pale faced woman with white hair came up after us. We were placed in a line of girls who were marching into the dining room. Pale face यानी कि येलो फेस, हल्का सा पीला फेस जिसका होता है। तो कहती हैं कि अब हम सब गर्ल्स को लाइन बना के मार्च करके, यानी कि लाइन बना के चल के डाइनिंग रूम में जाना था जहाँ पे सब लोगों को खाना खाने के लिए, ब्रेकफास्ट करने के लिए बुलाया था। कहती है वहाँ पर एक बहुत ही डेंजरस टाइप की दिखने वाली औरत जिसका येलोइश टाइप का फेस था और वाइट कलर के बाल थे, वो कंटिन्यूसली मुझे स्टेयर कर रही थी, यानी घूर के देख रही थी। These were Indian girls in stiff shoes and closely clinging girls. अब ये जो लड़कियां लाइन बना के डाइनिंग रूम में गई थी, ये सारी इंडियन गर्ल्स थी और ये स्टिफ शूज़ यानी बहुत टाइट टाइट शूज़ पहनी हुई थी जिसमें से आवाज़ें आती थी बहुत, यानी बहुत आवाज़ करते थे इनके जूते, और क्लिंजिंग यानी बहुत टाइट ड्रेसेस पहनी हुई थी इन इंडियन गर्ल्स ने जो कि काफ़ी इनडिसेंट दिख रही थी। The small girls wore sleeved aprons and shingled hair. और जो छोटी लड़कियां थी उन्होंने क्या पहने थे? स्लीव्ड एप्रन्स। एप्रन एक टाइप का ऐसे कवर टाइप का होता है, वो पहना था इन लड़कियों ने, और सबके हेयर शिंगल्ड थे, यानी किसी के भी लॉन्ग हेयर नहीं थे, सबके कटे हुए बॉयकट टाइप के बाल थे। As I walked noiselessly in my soft moccasins, I felt like sinking to the floor. Moccasins क्या होता है? यानी कंफर्टेबल शूज, एक ऐसे शूज जो चलते वक्त बिल्कुल आवाज़ नहीं करते और बहुत कंफर्टेबल होते हैं, उन्हें मोकैसन्स कहते हैं। तो कहती है इन सब ने ऐसे जूते पहने हुए थे, पर मैंने तो अपने सॉफ्ट मोकैसन्स पहने थे और मुझे ऐसा लगा कि मैं सिंकिंग टू द फ्लोर हो रही हूँ, यानी एक्सट्रीमली डिसअपॉइंटमेंट, यानी उसको बहुत डिसअपॉइंटमेंट फील हो रहा था ऑथर को। For my blanket had been stripped from my shoulders. कहती है जब मैं लाइन बना के डाइनिंग रूम में जा रही थी और मैंने अपने मोकैसन्स पहने हुए थे, उस टाइम मुझे मेरे साथ एक ऐसी चीज़ हुई कि मुझे लगा कि मैं बिल्कुल ज़मीन पर गिर जाऊं, यानी मैं बहुत डिसअपॉइंटेड फील कर रही थी। क्यों? क्योंकि ऑथर ने इस तरीके का एक ब्लैंकेट, ऐसा एक श्रग पहना हुआ था अपने शोल्डर्स पे, और इस पेल फेस वुमन ने उनका ये शोल्डर खींच के, शोल्डर से ये श्रग खींच के निकाल दिया। इन्होंने ये कवर करके पहना था क्योंकि उनको ये डिसेंट लग रहा था, लेकिन उस वुमन ने इसको हटा दिया, इसके श्रग को, जो इनके शोल्डर्स पे लगा हुआ था और इनको बहुत गंदा लगा और इनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा ऑथर को उस टाइम पर। I looked hard at the Indian girls who seemed not to care that they were even more immodestly dressed than I in their tightly fitting clothes. Immodestly का मतलब indecently. तो ऑथर कहती है मैं दूसरी इंडियन गर्ल्स को देख के हैरान हो रही थी कि उन्होंने कितनी इनडिसेंट कपड़े पहने हुए थे, कितने टाइट ड्रेसेस पहनी थी। मैंने तो फिर भी अच्छे पहने थे, उन्होंने तो मुझसे भी बुरे कपड़े पहने हुए थे और उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। तो कहती है मुझे उनको देख के बहुत अजीब लगा। While we marched in, the boys entered at an opposite door. I watched for the three young braves who came in our party. तो कहती हैं जैसे ही हम डाइनिंग रूम में गए, एक ऑपोजिट दरवाजे से तीन बॉयज एंटर हुए। वो काफ़ी ब्रेव लग रहे थे, यानी काफ़ी बहादुर लग रहे थे। लेकिन क्यों? क्योंकि उन्हें डर नहीं लग रहा था, क्योंकि उन्होंने भी उसी तरीके के अमेरिकन कल्चर के कपड़े नहीं पहने थे, उन्होंने अपने हिसाब से कपड़े पहने थे। तो उनको डर नहीं लग रहा था जैसे ऑथर को लग रहा था, क्योंकि ऑथर ने उनके हिसाब से कपड़े नहीं पहने थे। उनको ये पेल फेस वुमन घूर घूर के देख रही थी, डर लग रहा था ऑथर को। लेकिन ये जो तीन लड़के एंटर हुए उनको डर नहीं लग रहा था। क्यों? क्योंकि ये भले ही उनके हिसाब से ड्रेस नहीं किए थे, पर ये ब्रेव थे, काफी बहादुर थे, इन्हें डर नहीं लग रहा था। I spied them in the rear ranks, looking as uncomfortable as I felt. Spied यानी कि नोटिस करना, किसी को देखना, और रेयर यानी कि लास्ट, बिल्कुल आखिरी तक देखना। तो ऑथर कहती है मैंने इन तीन लड़कों को जाते हुए बिल्कुल एंड तक, बिल्कुल आखिरी तक देखा। जैसे मैं अनकंफर्टेबल फील कर रही थी इस नई जगह पे, कहते हैं वो भी तीन लड़के शायद अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे क्योंकि वो भी इस न्यू प्लेस में आए हुए थे। A small bell was tapped and each of the pupils drew a chair from under the table. फिर कहती है एक छोटी सी बेल बजी और सारे लोगों ने डाइनिंग हॉल में से एक चेयर ऐसे निकाली और खड़े हुए वो लोग। अभी कोई बैठा नहीं, सिर्फ अपनी चेयर बाहर निकाली इस बेल के टैप से सारे बच्चों ने। Supposing this act meant they were to be seated, I pulled out mine and at once slipped it in front of one side. But when I turned head, I saw that I was the only one seated and all the rest at our table remained standing. तो ऑथर को लगा कि ये बेल इसीलिए बजी है ताकि सब बस चेयर निकालेंगे और बैठेंगे। तो ऑथर ने बस बेल बजी, चेयर निकाली और वो बैठ गई चुपचाप। जैसे ही उसने इधर उधर देखा, उसने देखा अरे सारे बच्चे तो अभी सिर्फ चेयर निकाल के चेयर के पीछे खड़े हुए हैं, कोई भी नहीं बैठा। तो वो बहुत घबरा गई। Just as I began to rise, looking shyly around to see how chairs were to be used, a second bell was sounded. All were seated at last and I had to crawl back into my chair again. तो ऑथर बस खड़ी ही हो रही थी क्योंकि कोई भी नहीं बैठा था। इतनी देर में दूसरी बेल बज गई और सारे बच्चे बैठ गए। तो वापस से ऑथर को बैठना पड़ा और उसको बहुत एम्बैरेसिंग लग रहा था, बहुत शर्म आ रही थी कि बाप रे मैं कितनी गलतियां कर रही हूँ और वो पेल फेस वुमन जो है वो मुझे कंटिन्यूसली घूर रही है।
Uh, I heard a man's voice at one end of the hall and I looked around to see him, but all the others hung their heads over their plates. फिर कहती हैं कि फिर मुझे एक आदमी की आवाज़ आई जो कुछ बोल रहा था। कहती है मैंने अपना सर उठाया उसको देखने के लिए कि आदमी कौन है और कहाँ से क्या बोल रहा है, पर मैंने देखा कोई उस आदमी को नहीं देख रहा था, सारे लोगों ने अपनी प्लेट्स की तरफ ऐसे मुंडी झुका के बैठे हुए थे। तो कहती है मतलब और ये भी गलती हुई उसकी तरफ से क्योंकि कोई इधर उधर नहीं देख रहा है, सिर्फ सर झुका के प्लेट में देख रहे हैं। कहती तो भी मेरे से गलती हो गई और वो ओल्ड पेल फेस वाली जो वुमन, वुमन है वो अभी भी मुझे नोटिस कर रही है। As I glanced at the long chain of tables, I caught the eyes of a pale-faced woman upon me. तो कहती है अभी भी मैं नोटिस कर रही हूँ कि वो वुमन जो है वो अभी भी मुझे घूरे जा रही देख रही क्योंकि मैं कितनी गलतियां कर रही हूँ। Immediately, I dropped my eyes, wondering why I was so keenly watched by the strange woman. तो जल्दी से उसने अपनी नजरें झुका ली ऑथर ने, क्यों? क्योंकि वो घबरा गई कि ये वुमन मुझे कंटिन्यूअसली क्यों ऐसे देख रही है। The man ceased his mutterings and then a third bell was tapped. Ceased यानी कि स्टॉप, रुक जाना। मटरिंग्स यानी कि speaking in a very low voice, धीरे धीरे बोलना। फिर अचानक से वो जो आदमी बोल रहा था, शायद कुछ प्रेयर बोल रहा होगा खाने से पहले, वो चुप हो गया, उसने अपनी प्रेयर बंद कर दी और थर्ड बेल उसी वक्त टैप हुई यानी कि बजी। Everyone picked up his knife and fork and began eating. I began crying instead, for by this time I was afraid to venture anything more. बस जैसे ही थर्ड बेल बजी, सभी लोगों ने अपनी फोर्क और अपनी नाइफ उठा के ब्रेकफास्ट खाना स्टार्ट कर दिया। लेकिन ऑथर ने खाना नहीं, उसने तो रोना स्टार्ट कर दिया। उसको रोना आ गया, उसको लगा कि बस अब मैं और कोई गलती नहीं करना चाहती क्योंकि मैं इतनी गलतियां कर रही हूँ, वो वुमन कब से मुझे नोटिस कर रही है। तो वेंचर यानी कि ऑलरेडी मैं अब बहुत गलतियां कर चुकी हूँ और अब मुझे कोई रिस्क नहीं लेना। तो वो घबरा गई और वो रोने लग गई author. By this eating by formula was not the hardest trial in that first day. तो कहती है कि पहले दिन पर, ये ब्रेकफास्ट के दिन पर, मतलब ब्रेकफास्ट के टाइम पर मैंने इतनी सारी गलतियां करी, ये सबसे मुश्किल चीज़ नहीं थी। इससे मुश्किल चीज़ तो ये थी कि ब्रेकफास्ट से पहले सुबह सुबह मेरी एक फ्रेंड जूडविन मेरे पास आई और उसने मुझे कुछ ऐसा बताया जो इससे भी ज़्यादा खतरनाक था। Late in the morning my friend Judwin gave me a terrible warning. Judwin knew a few words of English and she had overheard the pale faced woman talk about cutting our long heavy hair. तो जूडविन ब्रेकफास्ट से पहले बिल्कुल अर्ली इन द मॉर्निंग सुबह को आती है जिटकला सा के पास और कहती है कि मुझे कुछ इंग्लिश के वर्ड्स आते हैं और मैंने उस पेल फेस वुमन के मुंह से कुछ वर्ड्स सुने और इससे मुझे ये पता चलता है कि वो हमारे लंबे लॉन्ग ब्यूटीफुल हेयर कट करना चाहते हैं।
Our mothers had taught us that only unskilled warriors who were captured had their hair shingled by the enemy. तो ऑथर कहती हैं कि हमारी मदर ने हमेशा हमें ये सिखाया है कि जो लोग अनस्किल्ड होते हैं यानी अनट्रेंड, जिन्हें कुछ आता जाता नहीं है, और जो कैप्चर यानी कि जिनको वॉर के टाइम पे दुश्मन अरेस्ट कर लेते हैं यानी पकड़ लेते हैं, जो वॉर में हार जाते हैं, वो लोग कायर होते हैं, वो लोग कावर्ड्स होते हैं यानी कायर होते हैं, उनके बाल काट दिया जाते हैं। तो among our people short hair was worn by mourners and shingled hair by cowards. तो वो कहती है कि हमारी माँ ने हमें ये बताया है कि जिनके यहाँ मॉर्नर्स यानी कि जिसके यहाँ जो फ्यूनरल पे किसी की डेथ पे जब कोई जाता है या जिसके यहाँ डेथ हो जाती है वो लोग अपने बाल काट के छोटे कर लेते हैं, या जो लोग कावर्ड्स यानी जो लोग वॉर में हार जाते हैं, कायर होते हैं, भाग जाते हैं वॉर से, डर जाते हैं, उनके बाल काट दिए जाते हैं उनके दुश्मनों द्वारा, एनिमीज द्वारा। तो हमेशा से ज़िटकला सा ने यही बात सुनी अपनी मदर के द्वारा, तो वो सोचती है कि मतलब मैं कायर नहीं हूँ, मैं अपने बाल नहीं कट करवाऊंगी। We discussed our fate some moments and when Judwin said, we have to submit because they are strong, I rebelled. No, I will not submit. I will struggle first, I answered. Fate यानी कि डेस्टिनी, गॉड्स विल, हमारी किस्मत जो भगवान ने हमारे लिए चाहा है। रिबेल्ड यानी कि रिवोल्ट, टू अपोज, किसी चीज के अगेंस्ट जाना। तो थोड़ी देर जब जूडविन और ज़िटकला सा अर्ली मॉर्निंग की बात कर रही थी, फिर उन्होंने एक दूसरे से बातों बातों में कहा ये हमारी किस्मत ही ऐसी है, हमें बाल कटवाने ही पड़ेंगे, हमें देने ही पड़ेंगे। तो ये बात सुन के, अ, जो, जो, अ, ज़िटकला सा है वो कहती है कि नहीं, मैं अपने बाल सबमिट नहीं करूंगी, मैं पहले स्ट्रगल करूंगी, यानी कि मैं पहले कोशिश करूंगी अपने बाल बचाने की, नहीं तो मैं ऐसे इजीली अपने बाल नहीं दे सकती। तो वो रिबेल कर रही थी, यानी कि उनके अगेंस्ट जाने की बात कर रही थी जूडविन से। I watched my chance and when no one noticed, I disappeared. I crept up the stairs as quietly as I could in my squeaking shoes. तो ज़िटकला कहती है कि अब ब्रेकफास्ट के टाइम की बात आ गई है। अब ज़िटकला कहती है कि जैसे ही ब्रेकफास्ट के टाइम कोई मुझे नहीं देख रहा था, मैं चुपचाप वहां से गायब हो गई, यानी कहीं और चली गई, और ताकि कोई मुझे नोटिस ना करे। जब किसी ने उसको नहीं देख रहे थे तो वो वहां से निकल गई। आई क्रेप्ट, क्रेप्ट यानी crawl, move on hands and knees, यानी कि वो चुपचाप सीढ़ियों के रास्ते चढ़ गई, अपने घुटने और पैरों के बल चढ़ के सीढ़ियों से ऊपर चली गई चुपचाप। In her squeaking shoes, squeaking यानी मेकिंग हाई पिच साउंड। तो जैसे कि आपको शुरू में बताया गया था कि जितने भी बच्चे वहां पर पढ़ते हैं उस स्कूल में, उनको बहुत आवाज़ करने वाले जूते पहनाए जाते हैं, लेकिन क्योंकि ये ज़िटकला का फर्स्ट डे था, उसने अपने मोकासिन्स यानी सॉफ्ट शूज़ पहने हुए थे, तो उससे ये शूज़ छीन लिए गए और उसको भी ये तेज़ आवाज़ करने वाले जूते पहना दिए गए। तो कहती है मैंने भी ये जूते पहने लिए थे, और मैं क्रॉल करती हुई यानी रेंगती हुई चुपचाप मैं सीढ़ियों से ऊपर चली गई और मेरे मोकैसिन्स मुझसे छीन लिए गए थे तो मेरे जूते थोड़ी बहुत आवाज़ कर रहे थे। Along the hall I passed without knowing whither I was going. Whither का मतलब यहाँ पे है वेयर, कहाँ। तो कहती है जो पूरा डाइनिंग हॉल है मैं बिल्कुल चुपचाप पास करती हुई निकली, मुझे ये तक नहीं पता था मैं कहाँ जा रही हूँ, बस चुपचाप मैं उस हॉल से निकलने की कोशिश कर रही थी। Turning aside to an open door, I found a large room with three white beds in it. तो कहती है मैं एक तरफ गई और मैंने देखा एक बड़ा सा कमरा है और वहाँ पे तीन बड़े बड़े व्हाइट कलर के बेड्स रखे हुए हैं। The windows were covered with dark green curtains which made the room very dim. Dim का मतलब डार्क, काफी अंधेरा। तो कहती है मैं जिस रूम में गई वहां पे बड़ी बड़ी विंडोज थे और ग्रीन कलर के पर्दों से वो खिड़कियां ढकी हुई थी, तो बाहर की सनलाइट कोई लाइट अंदर नहीं आ रही थी, तो कमरे में काफी अंधेरा था। Thankful that no one was there, I directed my steps towards the corner farthest to the door. तो कहती है भगवान की दया से थैंकफुली वहां पे कोई भी नहीं था और बिल्कुल कमरे के कोने में एकदम एंड में आखिरी में एक बेड के नीचे जाके मैं छुप गई। On my hands and knees I crawled under the bed and huddled myself in the dark corner. Huddled यानी कि holding arms and legs together. तो कहती है अपने हाथ और पैर बिल्कुल पास पास चिपका के मैं छुप गई एक बेड के नीचे इस तरीके से। From my hiding place I peered out, shuddering with fear whenever I heard footsteps nearby. Peered यानी कि ट्राई टू सी, जब आप कहीं से कुछ झांक के देखने की कोशिश करते हो। शडरिंग का मतलब होता है शिवर या शेकिंग, डर के मारे कांपना। तो कहती है जहां पे मैं छुपी हुई थी वहां से मैं झांक झांक कर देख रही थी कि डर के मारे झांक झांक कर देख रही थी और कांप रही थी कि कुछ फुटस्टेप्स, कुछ पैरों की आवाज है जो मेरी तरफ, मेरे कमरे की तरफ आ रहे हैं। यानी कि लोग नीचे डाइनिंग रूम में अब जिटकला सा को ढूंढना लोगों ने स्टार्ट कर दिया, कोई इधर जा रहा है कोई उधर जा रहा है। तो उसको पैरों के जूतों की वो जो आवाज है वो आ रही थी कि कोई इस कमरे में पास आ रहा है। Though in the hall, loud voices were calling my name, and I knew that even Judwin was searching for me. I did not open my mouth to answer. तो कहती है नीचे से आवाजें आ रही थी जोर जोर से डाइनिंग हॉल में जिटकला सा के लोग नाम बुला रहे थे कि कहाँ है वो, और कहती है मेरी फ्रेंड जूडविन भी मुझे ढूंढ रही थी लेकिन मैंने अपने मुंह से कोई आवाज नहीं निकाली। Then the steps were quickened and the voices became excited. फिर कहती है जो जूतों की आवाज थी ये बहुत पास हो गई, यानी बहुत ऐसा लग रहा था कि ये लोग पास आ रहे हैं, इस रूम की तरफ आ रहे हैं, और जूतों की आवाज तेज होने लग गई, यानी कि अब वो लोग इस रूम में ढूंढने आ रहे हैं जिटकला सा को। The sounds came nearer and nearer, women and girls entered the room. और ऐसा लग रहा था कि लोग अब पास आ रहे हैं और एकदम से रूम में बहुत सारी विमेन, औरतें और लड़कियां आ गईं जहां पर ये छुपी हुई थी।
I held my breath and watched them open closed doors and peep behind large trunks. तो कहती है मैं इतनी डर गई थी कि मैंने अपनी सांस रोक ली और मैंने उनको झांक कर देखा बेड के नीचे, तो वो लोग कहाँ ढूंढ रहे थे इसको, क्लोजेड यानी अलमारियाँ, अलमीराज खोल खोल के ढूंढ रहे थे, बड़े बड़े ट्रंक्स यानी बड़े बड़े ऐसे बर्तन पड़े हुए थे, उनके पीछे देख रहे थे कि यहाँ तो नहीं छुपी हुई है। Someone threw up the curtains and the room was filled with sudden light. फिर कहती है किसी ने अचानक से सारे पर्दे खोल दिए, जिस वजह से बाहर से सनलाइट पूरी रूम में आ गई। तो अब कमरा अंधेरे वाला नहीं रहा, अब कमरे में रोशनी हो गई, सब कुछ दिख रहा है। What caused them to stoop and look under the bed I do not know. कहती है मुझे पता ही नहीं कि उनको क्या पड़ी थी कि वो झुक के बेड के नीचे ढूंढे और उनको मैं वहां पर मिल गई। I remember being dragged out though I resisted by kicking and scratching wildly. Dragged यानी किसी को घसीटते हुए ले जाना, पुल करते हुए ले जाना। रेजिस्टेड यानी होल्ड आउट अगेंस्ट, यानी जब आपको कोई खींच रहा है आप रेजिस्ट कर रहे हो, आप नहीं जा रहे हो। और स्क्रैचिंग यानी कि किसी को बहुत जोर जोर से नाखून मारना, स्क्रेपिंग। कहती है मुझे आखिरी चीज यही याद है कि वो लोग घसीटते हुए मुझे वहां से ले गए थे, मैं रेजिस्ट कर रही थी, जा नहीं रही थी, झड़प हो रही थी मेरी उनसे, और मैंने जंगलियों की तरह उन्हें नाखून भी मारे, पर तब भी वो लोग मुझे घसीट के वहां से ले गए। In spite of myself I was carried downstairs and tied fast in a chair. कहते वो जबरदस्ती मुझे वापस नीचे सीढ़ियों से ले गए और मुझे चेयर से इस तरीके से मेरे हाथ बांध के उन्होंने उस चेयर पे मुझे बिठा दिया। I cried aloud, shaking my head all the while until I felt the cold blades of scissors against my neck and I heard them gnaw off one of my thick braids. Gnaw का मतलब क्या होता है? कट, यानी कट करना, जी साइलेंट है इस वर्ड में। ब्रेड्स यानी कि hair binds in a plait, यानी लंबी लंबी चोटियां, दो चोटी बांधी हुई थी उसने। तो कहती है जब मुझे उन्होंने चेयर से बांध दिया था तो मैं जोर जोर से चीख रही थी, चिल्ला रही थी, मैं रो रही थी, लेकिन जैसे ही कोल्ड ब्लेड्स यानी कि सिजर के जो वो दो ब्लेड्स होते हैं, एक ब्लेड मुझे मेरी नेक पे यहाँ फील हुआ, मैं एकदम चुप हो गई क्योंकि मुझे आवाज आई खच की, यानी कि उन्होंने मेरी एक चोटी कट कर दी। Then I lost my spirit. फिर वो कहती जैसे ही उन्होंने मेरी एक ब्रेड, एक चोटी काट दी, मैंने अपनी हिम्मत हार गई, मैंने झटपटाना, चिल्लाना, रोना सब बंद कर दिया। Since the day I was taken from my mother, I had suffered extreme indignities. Indignities यानी कि shame and humiliations, यानी बहुत किसी की, किसी को अशेम्ड फील कराना। तो कहती है जिस दिन से मैं अपनी माँ से दूर इस स्कूल में आई हूँ, उस दिन से ही मुझे बहुत ह्यूमिलिएशन फील हुआ है, यानी कि मुझे बहुत अशेम्ड फील कराया, मुझे बहुत लो फील कराया है यहाँ के लोगों ने।
People had stared at me. Stared यानी गेज, किसी को घूर के देखना। तो कहती है जैसे ही मेरे बाल कट गए लोग मुझे घूर घूर के देखने लगे क्योंकि मैं अजीब सी दिख रही थी और मैं एक अलग कल्चर से, मैं एक इंडियन कल्चर से आई थी। I had been tossed about in the air like a wooden puppet. Tossed यानी कि थ्रोन, किसी को उछाल के उधर फेंकना। पपेट यानी कि पपेट्स हम सबको पता है, कठपुतलियाँ। A wooden resemblance of humans और animals controlled with the help of string, जिसको लोग कंट्रोल करके उस कठपुतली को चलाते हैं। तो कहती है मुझे ऐसा लग रहा है कि लोग मुझे घूर घूर कर देख रहे हैं और यहाँ पर मुझे सामान की तरह इधर से उधर फेंका जाता है और मुझे एक पपेट की तरह यूज कर रहे हैं यहाँ के लोग, यानी कि मुझे जैसा बोला जा रहा है मुझे वैसा करना पड़ रहा है, मेरी यहाँ पे आज़ादी बिल्कुल नहीं है। And now my long hair was shingled like a coward's. तो कहती है और अब, अब तो मेरे लंबे बाल उन्होंने काट दिए, यानी शिंगल कर दिए कावर्ड की तरह, उन कायरों की तरह जो वॉर में हार जाते हैं। In my anguish I mourned for my mother. Anguish यानी पेन, दुख, दर्द। मोर्नड यानी कि क्राई करना बिना साउंड के, यानी जब आप रो रहे हो और आपकी आवाज़ नहीं आ रही। तो कहती है मुझे अपनी माँ की बहुत याद आ रही थी। क्यों? क्योंकि मैं बहुत पेन में थी, मैं बहुत दर्द में थी, बहुत तकलीफ में थी। But no one came to comfort me, और कोई मुझे कंफर्ट करने यानी मुझे सिंपैथी देने, मुझे चुप कराने, मुझे कंसोल कराने वहाँ पे कोई नहीं आया। नॉट अ सोल यानी एक सिंगल इंसान नहीं आया। Reasoned quietly with me, reasoned यानी कि डिस्कस्ड, यानी एक इंसान ने वहाँ चुपचाप बैठ के मेरे से डिस्कस नहीं किया, मुझसे पूछा नहीं कि आपको क्या हुआ। As my own mother used to do, क्योंकि ऐसा उनकी मदर उनके साथ करती थी तो उन्हें लगा शायद यहाँ भी कोई आएगा, पर यहाँ कोई नहीं आया। For now I was only one of many little animals driven by a herder. तो वो कहती है हर्डर मतलब क्या होता है? A person who looks after livestock, herd of sheep. Herder वो इंसान होता है जो पूरी भेड़ बकरियों को देखता है। ओके, तो कहती है मुझे यहाँ ऐसा लग रहा है कि मैं उन सारे स्टूडेंट्स में उन भेड़ बकरियों की तरह हूँ जिसको कोई एक इंसान यहाँ पे कंट्रोल कर रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि मैं, हम, हम मुझे यहाँ पे जानवर की तरह ट्रीट किया जा रहा है, भेड़ बकरियों की तरह यूज़ किया जा रहा है और कह रहे हैं जैसा कह रहे हैं मुझे वैसा मानना पड़ रहा है, मेरी कोई फ्रीडम नहीं है। हम चाहते थे हमारे बाल ना कटे पर फिर भी हमारे हेयर कट कर दिए क्योंकि वो हमें अपने कल्चर में ढालना चाहते थे, हमें टाइट कपड़े पहनाते थे जो बहुत इनडिसेंट लगते थे, हमें वेस्टर्न कल्चर में ढालने की कोशिश कर रहे थे। कहती है मुझे ऐसा फील हो रहा था कि जैसे मैं कोई जानवर हूँ और मुझे पपेट कठपुतली की तरह यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। So children, here we come to the end of this first part of the chapter. I hope आपको ये फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया होगा, जिसमें एक बच्ची जिटकला सा जो कि ऑथर है इस चैप्टर की, उसकी एंग्विश, उसके पेन के बारे में बात बताई गई है कि कितनी दुख में और वो कितनी तकलीफ में थी जब उसे एक कल्चर से दूसरे कल्चर में ले जाया गया। Okay, आप चाहें तो इस प-, अ, हमारे वीडियोस जो हैं यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, और अगर आपको नहीं मिल रहे तो आप जाइए गूगल पे और हमारी वेबसाइट का नाम डालिए which is magnet brains dot com. And जैसे ही आप वेबसाइट का नाम डालेंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ सारी क्लासेस मेंशन्ड है, class 12th, 11th, 10th, 9th and so on. For example आपको class 12 की इंग्लिश वीडियोस देखनी है या 11th की देखनी है फॉर एग्जाम्पल, तो आप 11th पे क्लिक करेंगे। जब आप 11th पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से क्लास 11th में पढ़ाने वाली सारी टीचर्स की लिस्ट और डिफरेंट सब्जेक्ट्स आपके सामने आ जाएंगे। क्लास 11th की इंग्लिश जैसे मैं पढ़ाती हूँ, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने लिस्ट ऑफ ऑल चैप्टर्स यहाँ पर आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको फर्स्ट चैप्टर देखना है तो फर्स्ट चैप्टर पे आप क्लिक करेंगे, इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो I hope बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे आपको वीडियो नहीं मिल रहे हैं तो ईजिली आप कैसे एक्सेस कर सकते हो वेबसाइट से। ओके, और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी वो है like, subscribe and share our YouTube channel. So stay tuned बच्चों, क्योंकि मेरी अगली वीडियो में इसी चैप्टर का part 2 we too are human beings मैं आपके लिए लेकर आऊंगी। सो तब तक के लिए stay tuned, bye bye and take care.